दोस्तों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत की अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप के पूरा देखिए। चैनल पर नए हो या फिर पहली बार आए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको दोस्तों हमेशा फ्री में मिलती रहे। तो साथियों, आज की वीडियो में बहुत ही अहम खबर आपको मैं सुनाने वाला हूं, तो वीडियो मेरे साथ बने रहिए, बिना स्किप के वीडियो को पूरा देखिएगा। तो चलते दोस्तों खबर की ओर जान लेते हैं। सबसे पहली खबर कुवैत से कौन सी आ रही है। तो खबर सबसे पहले दोस्तों आ रही है administration of Mubarak Al Kabeer hospital से। तो दोस्तों यदि आप कुवैत में रहते हो तो मुबारक अल कबीर नाम का एक बहुत ही बड़ा हॉस्पिटल है। वहाँ से दोस्तों एक अफवाह उड़ाई जा रही है। सोशल मीडिया पे एक पेशेंट ने यहाँ पे ये डाला था कि वहाँ पे पिल्लो यानी तकिया जो होता है वो वहाँ पे पेशेंट को खुद से ख़रीदना पड़ता है, वो नहीं देता या तो खुद से वहाँ पे लाना पड़ता है। जिसके बाद साथियों ये वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा वायरल हो गई। वायरल होने के बाद दोस्तों वहाँ पे अध्यक्ष, वहाँ पे एडमिनिस्ट्रेशन के पास जब पहुँचा, उन्होंने साफ तौर पे ये मना कर दिया कि ये बिल्कुल अफवाह है, ये बिल्कुल र्यूमर फैलाई जा रही है। और ये भी बताया जा ये भी बताया जा रहा है कि दोस्तों जो भी वहाँ पे कपड़े वगैरह, बैग्स वगैरह, जो भी चीज़ें दी जाती है उसकी भारी भरकम दोस्तों पैसा लिया जाता है, पैसा लिया जाता है। जो चीज़ हॉस्पिटल में फ्री होनी चाहिए जैसे कि बेडशीट वगैरह, पिल्लो वगैरह, तकिया वगैरह, ये सब सारी चीज़ों का वहाँ पर चार्ज किया जाता है। तो साथियों इसको लेकर वहाँ पर सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा अफवाहें फैली थी, पर साफ तौर पर administration ministry of department ministry of commerce industry की तरफ से बोल दिया गया ये बिल्कुल अफवाह है, ऐसी कोई बात नहीं है। अगली अपडेट की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही है वो director general of civil aviation यानी DGCA की तरफ से आ रही है। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया था कि लगभग ईद के छुट्टियों के दौरान लगभग 2800 फ्लाइटों का इंतजाम किया गया लोगों को आने के लिए और जाने के लिए, 1400 फ्लाइट जाने के लिए, 1400 फ्लाइट आने के लिए, सिर्फ 9 दिनों के अंदर। तो बताया ये जा रहा है कि दोस्तों ईद की हॉलीडे जैसे से ख़त्म हो रहा अब तक 70% पैसेंजर जो है वो जो जो कुवैत से दूसरे कंट्री घूमने गए थे वो वापस लौटकर कुवैत आ चुके हैं। तो लगातार दोस्तों स्पीड बहुत काफ़ी तेज़ी से लोग घूम कर आ रहे हैं। तो 70% उम्मीद है कि 70% दोस्तों आंकड़ा निकाला गया कि आ गया है, बाकी जो बचा हुआ है बहुत ही जल्दी वो वापस लौट के आ जाएंगे। बताना चाहूँगा साथियों अब तक वहाँ पे एक लाख पैंतालीस हज़ार पैसेंजर जो है वो रिटर्न हो चुका है दो लाख सात हज़ार पैसेंजरों में से, जो कि लगभग सत्तर परसेंट हो जाता है। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों जो आ रही मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर की तरफ से आ रही, ईद उल फित्र से लेकर दोस्तों अब तक वहाँ पे लगभग 2130 क्राइम रिपोर्ट को वहाँ पे दर्ज किया गया, जिनमें से एक सौ सत्तावन रेसिडेंस वायलेटर थे, दो सौ तिरासी बिना आईडी प्रूफ के थे, 1200 ट्रैफिक वायलेशन वाले थे। तो ये सिर्फ ईद के दौरान दोस्तों इतने लोगों को वहाँ पे पकड़ा गया है। सभी पर कानूनी कार्रवाई की जा रही है। जो भी रेसिडेंस वायलेटर थे या फिर बिना आईडी प्रूफ के थे उन सभी लोगों को पकड़ा गया है, सभी लोगों को डिपोर्ट किया जाएगा जहां तक मुझे उम्मीद है। अब 1200 लोग ट्रैफिक वायलेशन के लिए जो पकड़े गए हैं उन लोगों को भारी जुर्माना लगाया जाएगा और फिर उन लोगों को गाड़ी को छोड़ा जाएगा और उनको भी छोड़ दिया जाएगा।
अगली खबर दोस्तों जो आ रही Sheikh Salim Al Ali on bail. तो साथियों जिनकी आप फोटो वीडियो के स्क्रीन पे आप देख रहे हैं दोस्तों, इसे इसे किसी जुर्म में साथियों क्रिमिनल केस के तहत उनको वहाँ पे गिरफ्तार किया गया था, सिक्योरिटी केस। दोस्तों किसी तरह का सिक्योरिटी को लीक करने के लिए इसे गिरफ्तार किया गया था। फिलहाल दोस्तों इनको पब्लिक प्रोसिक्यूशन की तरफ से उनको बेल मिल गई है। तो कल के दिन ही इसको दोस्तों बेल दी गई है, पर वहाँ पर देश छोड़ने की इजाज़त अभी नहीं मिली है। अगली जो खबर है साथियों मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ की तरफ से आ रही है। Ministry of health and public authority of food की तरफ से ये बताया गया है कि कुवैत में फूड पॉइजनिंग काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से फैल रहा है, क्योंकि इसका वजह यह है कि बहुत सारे दुकान वाले ऐसे होते हैं जो कि फ्रोज़न मीट फ्रोजन मीट जो एक्सपायर कर चुका हो या फिर फ़िश वगैरह या कोई भी ऐसी चीज़ें बेची जाती है जो एक्सपायर कर चुका हो, उसे लेबल लगा के बेचा जाता है, जिसकी वजह से फूड पॉइजनिंग काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से फैल रही है। तो ये कुछ अपडेट्स थी, कुछ खबरें थी जो कि कुवैत से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि और भी लोगों को इसकी जानकारी हो सके। मिलते साथियों नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह।